नमस्कार, Ayurveda Free Health Insurance में आप सभी का स्वागत है। वात व्याधि या वात रोगों के सीरीज में आज हम बात करेंगे Tinnitus, Ringing in ears, अशब्दश्रवण क्या होता है, क्या इसके कारण होते हैं, लक्षण क्या होते हैं, बचाव या treatment क्या हो सकता है, तो चलिए जानते हैं। Tinnitus या कानों में घंटी बजने जैसी जो साउंड है वो क्या है? तो लंबे समय से और लगातार यदि आप अपने एक ईयर में या दोनों ears में buzzing, ringing, clicking, whistling sound ऐसी सेंसेशन या साउंड महसूस कर रहे हैं तो हो सकता है कि आप tinnitus से सफ़र कर रहे हों। ऑल्दो ये एक डिजीज़ नहीं है, परंतु बहुत सारी अदर जो मेडिकल कंडीशंस हैं उनका underlying symptom है। और जब हम इससे सफ़र कर रहे होते हैं तो ये बहुत इरिटेटिंग होता है, अनोइंग होता है। मोस्ट ऑफ अस हम इससे क्या है बहुत शॉर्ट पीरियड के लिए सफ़र करते हैं, बट कुछ लोगों में लंबे समय तक बना रहता है। आयुर्वेद में tinnitus के लिए कर्णनाद, कर्णक्ष्वेड और अशब्दश्रवण, यानी कि जो शब्द नहीं है वो भी हमें सुनाई देते हैं या उनका सेंसेशन हमें फील होता है। तो अब कारण क्या हो सकते हैं? तो वात रोगों में जितने भी रेस्पॉन्सिबल पॉजिटिव फैक्टर हमने देखे वो सभी जिम्मेदार होते हैं। विशेष रूप से देखिए, बहुत ठंडे पानी से अगर हेड बाथ लेते हैं वो इसका कारण होता है। ऐसा खाना या ऐसी लाइफ स्टाइल जो वात दोष को बढ़ाती हो, जैसे एक्सेस ट्रैवलिंग है, रात में बहुत देर तक जगना है, एनफ स्लीप नहीं लेना है, बहुत ठंडा या रो या कच्चा फूड जो खाते हैं without cooking, astringent bitter taste वाला स्पाइसी फूड का ज़्यादा सेवन है, या कमजोरी है, एग्जॉस्टिंग जो बहुत ज़्यादा ऐसा कोई वर्क है या एक्सरसाइज है उनमें। इसके अलावा जैसे बहुत देर तक जो लाउड नॉइस है, लाउड स्पीकर की तेज़ जो नॉइस है उसमें हम एक्सपोजर में रहते हैं, लंबे समय तक हेडफोन, ईयरपोड्स, इनका जो प्रयोग है वो सब है। अब tinnitus के लिए पैथोफिजियोलॉजी क्या होगी? तो बढ़ा हुआ वात दोष है, प्रकुपित वात दोष है या वात दोष का इम्बैलेंस है, ये सभी इसके लिए जिम्मेदार हैं। कैसे समझते हैं? तो जो वात दोष है वो वायु और आकाश जो महाभूत हैं उनसे निर्मित होता है। हम्म, और जो आकाश महाभूत है वो हमारा जो ईयर कैविटी है, हमारे हियरिंग सेंसेस हैं, उनके लिए इम्पोर्टेंट होता है। तो जब वात संतुलन में होती है तो फिजियोलॉजिकल वर्क जैसे respiration, circulation, peristalsis movement, sensory nerve को इम्पल्स भेजना है, नर्व फाइबर्स को स्टिमुलेट करना, ये सभी कार्य करती है। लेकिन जब यही वात इम्बैलेंस हो जाती है, प्रकोपित हो जाती है, तो ये सारे जो फिजियोलॉजिकल वर्क है ये डिस्टर्ब हो जाते हैं, इनमें एबनॉर्मलिटीज आ जाती है। तो यहाँ क्या होता है, म्यूकस मेम्ब्रेन जो है वो ड्राई हो जाती है, नर्व सेंसेस जो हैं उनको सही से इम्पल्स नहीं जाते हैं, सेंसरी नर्व जो उनका फाइबर्स हैं उनमें एबनॉर्मलिटीज आ जाती है हमारी ईयर कैविटी में। तो चूंकि सेंसरी नर्व इम्पल्स सही से नहीं जा पाते हैं, उनमें एबनॉर्मलिटी होती है, तो वहाँ पर डिफरेंट साउंड और फ्रीक्वेंसीज के कारण हमको ये बजिंग है, रिंगिंग है, विस्लिंग है, ऐसी साउंड वहाँ पर सुनाई देती है और tinnitus हो जाता है। अब टाइप्स ऑफ tinnitus की बात करें तो सब्जेक्टिव हो सकता है, ऑब्जेक्टिव। तो सब्जेक्टिव में क्या होता है कि जो सफरर है या पेशेंट है वो खुद ही सिर्फ वो आवाज़ सुनता है कि डिफरेंट जो उसको सुनाई देती हैं। लेकिन ऑब्जेक्टिव में क्या होता है, उसके अलावा भी जो है दूसरे लोग भी उस वो साउंड सुन सकते हैं। इसी तरह से एक होता है पल्सेटाइल टाइप tinnitus. इसमें क्या होता है, जो ईयर में ब्लड वेसल्स में ब्लड फ्लो होता है वो एबनॉर्मल हो जाता है। तो जैसे हम अपने हाथ की जो नाड़ी है वहाँ पल्स सुनते हैं, उसी तरह से हमको ईयर में भी वो पल्स साउंड फील होती है, वो सेंसेशन फील होते हैं। तो ऐसा कब कब होता है, प्रेगनेंसी के टाइम हो सकता है, हाइपरथायरॉयडिज्म जिनको है उनको हो सकता है, हाई ब्लड प्रेशर के जो पेशेंट है उनको हो सकता है। तो ऐसी कंडीशन में हमको क्या है, आ, जो ये डिजीज़ के कारण हो रहा है उसको ट्रीट करना होता है। इसी तरह से एक क्लिकिंग टाइप होता है, तो हमारा जो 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 जॉइंट होता है इसका मिसअलाइनमेंट अगर हो जाए तो टक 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 ऐसी तरह की जो साउंड आती है तो वो क्लिकिंग tinnitus कहलाता है। तो चूंकि हमारा जो जो है वो कनेक्टेड है हमारे ईयर से, ऐसा तो यहाँ इस मिसअलाइनमेंट को ट्रीट करना होता है। अब tinnitus के सिम्टम की बात करें तो यही डिफरेंट काइंड की जो ringing, buzzing, hissing, whistling, clicking ऐसी साउंड जो है फील होती हैं या सेंसेशन होते हैं। कभी बहुत लो पिच के होते हैं, कभी हाई पिच के ये होते हैं, कभी एक ईयर में होते हैं, कभी दोनों ईयर में होते हैं। अब tinnitus के लिए चिकित्सा या बचाव के उपाय क्या हो सकते हैं, तो ये हम जान गए हैं कि जो ears है उनका जो प्रधान दोष है वो वात दोष है। जो tinnitus होता है वो वात दोष के इम्बैलेंस के कारण होता है। तो वात शामक जितने भी उपाय हैं वो सभी यहाँ करने चाहिए। तो इसमें पहला है घृतपान, यानी कि आपको घी का सेवन करना है। तो एक से दो टी स्पून पर डे आपको अपनी डाइट में या लिक्विड के साथ जैसे भी आप सेवन कर सकते हैं करना चाहिए।
दूसरा है कर्णपूर्ण या ईयर ड्रॉप्स। तो कर्णपूर्ण में मतलब है कर्ण को तेल से भरना, तो ये जो है आप आयुर्वेदिक चिकित्सक के परामर्श से करें। ईयर ड्रॉप के लिए देखिए आप हल्का निवाया जो तेल है उसकी दो से तीन ड्रॉप एक ईयर में जिसमें हो रहा है या आप दोनों ईयर्स में डाल सकते हैं। इसके लिए बिल्व तेल, क्षीर बला तेल बहुत अच्छे रहते हैं, बहुत अच्छे वातशामक होते हैं, तो प्रयोग करने चाहिए। उसके बाद है अभ्यंग या मसाज। तो ईयर के चारों तरफ जो है आप गुनगुने तेल की जो है मालिश कर सकते हैं। अपने हेड या स्काल्प पे उसकी आ, मसाज जो है अच्छा फ़ायदा पहुंचाती है। उसके अतिरिक्त कवल या गंडुश जो ऑयल पुलिंग करते हैं, मुंह में ऑयल भर के उसे रखना होता है, एक में गार्गल्स करना होता है। तो चूंकि हमारी ईयर कैविटी, हमारी नेज़ल कैविटी, हमारी माउथ कैविटी ये एक दूसरे से कनेक्टेड होती हैं, तो चूंकि हम ये सभी तेल से करते हैं तो वातशामक होती हैं और अच्छा फ़ायदा पहुंचाती हैं। कवल और गंडोश को डिटेल में जानने के लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक चेक कर सकते हैं। इसके अतिरिक्त वातशामक औषधियाँ जैसे देवदारू है, बला है, यष्टि मधु है, गोक्षुर है, इनका क्षीर पाक बना के या सिंपल इनका जो पाउडर है या चूर्ण कुछ दिन प्रयोग किया जा सकता है। इसके अतिरिक्त आयुर्वेदिक फॉर्मुलेशन अश्वगंधारिष्ट, सारस्वतारिष्ट, बलारिष्ट, सारिवादी वटी, इनका प्रयोग करना चाहिए। तो जैसा कि हमने जाना कि Tinnitus जो है ये कोई बहुत भयंकर या गंभीर बीमारी नहीं है, लेकिन फिर भी जब ये लंबे समय तक बनी रहती है तो बहुत इरिटेटिंग और अनोइंग होती है। और सबसे अच्छी बात जो है, बहुत सिंपल उपाय जो हम आराम से घर पे कर सकते हैं उनसे ये ठीक हो जाती है। दूसरा, यदि हम इसको इग्नोर करते रहते हैं तो आगे जा कर के ये बहरापन, डीफनेस जो है या फिर ईयर्स की जो दूसरी डिजीज़ है उनका कारण भी बन सकती है। तो बचाव या prevention के लिए भी करना चाहिए। तो उम्मीद है आज की जो जानकारी है वो आपके लिए फ़ायदेमंद रही होगी। यदि आज का वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक, शेयर और कमेंट जरूर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई जानकारी के साथ। तब तक के लिए take good care of yourself because health is wealth.